हे गाइस, मेरा नाम है abdul rashid और आप देख रहे थे Indian Budget Gamer। भाई हम लोग ने ना चैनल पे अपने बहुत सारे रिव्यूज डाले हैं। थोड़े टाइम पहले लैपटॉप के रिव्यूज भी डालना स्टार्ट किया था। मैंने सोचा एक काम करते हैं, रिव्यूज रिव्यूज थोड़े से बोरिंग हो रहे हैं, आज कुछ थोड़ा सा यूनिक एक्सपेरिमेंट करते हैं। यहाँ पर हम लोग एक्सपेरिमेंट क्या करने वाले मैं आपको बताता हूँ। ये है मेरा 10 साल पुराना gaming PC, बल्कि 10 नहीं और ज्यादा आप कह सकते हो, लाइक 11-12 साल पुराना पीसी है। और ये मेरा one of the first gaming PC है, आप ये बोल सकते हो, क्योंकि इसके जो स्पेक्स हैं वो आज के लिहाज से भले कितने भी पुराने हो, लेकिन उस टाइम के लिहाज से बहुत ही ज्यादा यूनिक थे। इस वीडियो में मैंने सोचा एक काम करते हैं, हम लोग इस पीसी पे मॉडर्न ग्राफिक्स कार्ड लगाते हैं, लाइक RTX 4060 या 4060 Ti। देखते हैं आगे चल के हम लोग कौन सा ग्राफिक्स कार्ड लगाते हैं और देखते हैं ये पीसी आज के टाइम पे मॉडर्न गेम्स कैसे खिलवा सकता है, ताकि उन लोगों को भी आइडिया हो जाए कि जो लोग 10 साल पुराना पीसी स्पेक्स यूज करने वाले, लाइक मार्केट में बहुत सारा ना use core i seven, core i five मिलते हैं। बहुत सारे लोग के दिमाग में आता है एक काम करते हैं पुराना वाला आई सेवन लगा लेते हैं और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। उन लोगों को भी यहाँ पर अच्छा खासा आइडिया हो जाएगा कि वो कितना ज्यादा परफॉर्मेंस लूज करने वाले हैं कंपेयरिंग टू लेटेस्ट स्पेक्स। तो एक काम करते हैं, फटाफट सबसे पहले आपको इस पीसी से इंट्रोड्यूस कराते हैं, फिर अपग्रेड करेंगे और फिर देखेंगे हमें कैसा परफॉर्मेंस मिल रहा है। अब इस पीसी के यहाँ पर जो स्पेक्स हैं वो है core i seven forty seven seventy. Originally यहाँ पर एट जी बी RAM थी, लेकिन हम लोग ने बाद में four G B RAM extra add कर दी। उसके बाद यहाँ पर मेनली जो हम लोग ग्राफिक्स कार्ड यूज कर रहे थे वो था G T X seven fifty T I, जो कि बहुत ज़्यादा पुराना था। बाकी इस पीसी में यहाँ पर जो हम लोग Power supply यूज़ कर रहे थे वो थी 550 वॉट। तो ओवरऑल आप देख सकते हो ये एक डिसेंट सा पीसी था। सीपीयू परफॉर्मेंस भले अच्छा मिल जाता था, लेकिन gaming परफॉर्मेंस तो अच्छा नहीं था। तो एक काम करते हैं, फटाफट इसको अपग्रेड करते हैं और देखते हैं हम लोग यहाँ पर इसमें क्या कुछ कर सकते हैं।
One week later.
अभी ना यहाँ पर एक छोटा सा इशू हो गया। इशू ये हो गया कि हम लोग जो पुराना वाला Cabinet यूज कर रहे थे ना, उसमें नया वाला RTX GPU आ नहीं पा रहा था। तो मैंने सोचा एक काम करते हैं, हम लोग Cabinet में ना बिल्ड करके हम लोग थोड़ा सा ओपन बेंच बिल्ड कर लेते हैं, वो थोड़ा सा ईजी रहेगा, क्योंकि क्योंकि ये इतना बड़ा GPU उस Cabinet में आ नहीं पा रहा था, फर्जी पावर केबल में दिक्कत होती है और हमारा GPU दिक्कत करता। इससे अच्छा हम लोग ने ओपन टेस्ट बेंच बिल्ड कर लिया है। आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो है जितना भी था सारा तीन पाँच वो यहाँ पर आ चुका है। हम लोग ने सारी चीज़ें यहाँ पर कनेक्ट कर लिया। अब बारी आती है हमारे GPU की, जिसको कि हम लोग यहाँ पर कनेक्ट करने वाले हैं। लग जा भाई, GPU लग गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी एक पावर कॉर्ड, हाँ बाकी ये गया, ये यहाँ पे लग गया। तो पावर देने का काम यहाँ से हो गया। अब एक काम करते हैं, Power supply कनेक्ट करते हैं और इसे Monitor पे कनेक्ट करते हैं, थोड़े बहुत गेम्स खेलते हैं एंड लेट्स सी कैसा यहाँ पर हमें फाइनल परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। अब सबसे पहले यहाँ पर जो हम लोग ने गेम चलाया वो चलाया World of Warship. इस गेम को चलाया था ten eighty p ultra possible setting पे। World of Warship में मुझे एक चीज़ ये अच्छी लगती है कि ये पुराने से पुराने पीसी में बहुत आराम से चल जाता है और इसके जो ग्राफिक्स हैं वो भी काफ़ी फैंटास्टिक मिल जाते हैं। हमारा पीसी भले ही कितना भी पुराना हो, लेकिन इस गेम को ना आराम से इसने हैंडल कर लिया है। इस गेम में हमें ऑन एवरेज हंड्रेड एफपीएस देखने को मिल जाते हैं, जो कि हमें काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस प्रोवाइड कर देते हैं। वही आप में से जो लोग इस गेम को थोड़ा सा मीडियम सेटिंग पे चलाते हो ना, तब तो भाई आप इजीली 160 प्लस एफपीएस अचीव कर सकते हो, जो कि एक बहुत ही अच्छा नंबर होता है। और मीडियम सेटिंग पे भी ये गेम काफ़ी अच्छा लगता है दिखने में। वर्ल्ड ऑफ वॉरशिप वैसे भी फ्री टू प्ले गेम है, जिसको कि आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो और आराम से अपने दोस्तों के साथ खेल सकते हो। काफी ज्यादा मजा आता है, बहुत सारे वेपन्स मिल जाते हैं, बहुत टाइप के शिप्स मिल जाते हैं, तो काफी मजा आता है गेम खेलने में। इस गेम का मैं डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप में से जो लोग ट्राई करने में इंटरेस्टेड हैं जाकर डाउनलोड भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो हम लोग ने सेकंड गेम चलाया था वो चलाया था रेड डेड रिडेम्पशन 2। इस गेम को भी चलाया था टेन एटी पी हाई सेटिंग पे। हाई सेटिंग पे बेसिकली हम लोग इसीलिए गेम चला रहे हैं ताकि हमें बॉटल नेक कम से कम देखने को मिले। उसके बाद जो हमें एवरेज देखने को मिला है वो है लगभग 65 एफपीएस और मिनिमम जाता है 40 एफपीएस। एक्सपीरियंस यहाँ पर हमारा रेड डेड रिडेम्पशन 2 में काफी अच्छा रहता है। उसके बाद यहाँ पर जो हम लोग ने गेम चलाया वो चलाया साइबर पंक 2077। ये गेम भाई दिखने में काफी ज्यादा फैंटास्टिक लगता है और हमारा पीसी इतना पुराना होने के बावजूद भी हमें काफ़ी अच्छे एफपीएस देखने को मिले हैं। एवरेज यहाँ पर हमें 74 एफपीएस देखने को मिल जाते हैं और मिनिमम जाता है 62 एफपीएस। तो आप समझ सकते हो हमारा इतना पुराना पीसी साइबरपंक जैसा गेम भी आराम से हैंडल कर लेता है। उसके बाद यहाँ पर हम लोग ने चला था स्पाइडरमैन माइल्स मोरालेस। ये गेम में थोड़ा बहुत हमें फ्रेम ड्रॉप देखने को मिले हैं। एवरेज यहाँ पर हमें देखने को मिला है वो है लगभग 65 एफपीएस का और मिनिमम जाता है वो है 35 एफपीएस। तो हमारा यहाँ पर जो एक्सपीरियंस रहता है वो स्मूथ जरूर रहता है, लेकिन कभी कभार हमें फ्रेम ड्रॉप भी देखने को मिल जाते हैं। लास्ट बट नॉट लीस्ट यहाँ पर हम लोग ने जो गेम चलाया था वो चलाया था फॉर्जा होराइजन 5। इस गेम को चलाया था टेन एटी पी हाई सेटिंग पे। ये गेम ना GPU सेंट्रिक ज़्यादा है, CPU पे उतना ज़्यादा डिपेंड नहीं रहता एंड दैट्स द रीज़न हमें यहाँ पर जो एफपीएस देखने को मिले हैं वो बहुत ही एक्सेप्टेबल हैं। एवरेज यहाँ पर हमें देखने को मिला है वो है लगभग 83 एफपीएस का और मिनिमम जाता है 72 एफपीएस। तो मैं मानता हूँ अगर आप फॉर्जा होराइजन 5 इतने पुराने पीसी में खेलते हो ना अच्छा ग्राफिक्स कार्ड लगा के, आपका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहता है। फ्रेम रेट के बीच जो कंसिस्टेंसी रहती है वो ठीक ठाक रहती है, आप आराम से गेम को खेल सकते हो।
अब बेंचमार्क करते टाइम यहाँ पर हमने कई सारी चीजें ऐसी भी नोटिस करी है जो कि मैं मानता हूँ आप लोग को बताना चाहिए। पहली चीज तो ये कि हमारा जो पहला पीसी है इसने बहुत अच्छा परफॉर्म करा। इवन RTX 4060 ऐड करने के बाद भी हमने majority of the modern games काफी अच्छे एफपीएस पे खेले हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। हालांकि यहाँ पर ना मैं एक बात और भी बताना चाहता हूँ कि एफपीएस हमें भले ही अच्छे मिले हो, लेकिन यहाँ पर हम लोग ने परफॉर्मेंस भी काफी ज्यादा लूज किया है। कंपेयरिंग टू मॉडर्न स्पेक्स यहाँ पर हम लोग ने ऑलमोस्ट 30 टू 40% एफपीएस लिटरली हर गेम में लूज करें, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर होता है। तो अगर आप एक पुराने स्पेक्स वाला PC build करने वाले हो, लाइक पुराना वाला आई सेवन या आई फाइव बेस्ड PC build करते हो, तो आप डेफिनेटली बहुत ज्यादा परफॉर्मेंस यहाँ पर लूज करोगे। वैसे भी ये सिर्फ एक फन वीडियो था जो कि मैं आप लोग के साथ शेयर करना चाहता था। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इनकेस अगर आप नया PC build करना चाहते हो, आप मेरे स्टोर को चेक कर सकते हो जो कि है T I B G store dot com. हम लोग ऑलमोस्ट हर स्पेक्स पे हर प्राइस पॉइंट पे PC build भी करते हैं। वेल तो दोस्तों इस वीडियो में आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को बस जल्दी से लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को, क्योंकि हम लोग लाते रहते हैं ऐसे डेली ऑसम कंटेंट। तो अंत तक देखने के लिए थैंक यू।